काफी सारे रिव्यू पढ़ने के बाद और सुनने के बाद सोचा कि इस सीरीज को देख ही लेते हैं। तो आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे Lucifer Web Series के बारे में। इसके फर्स्ट सीजन में 13 एपिसोड हैं। मतलब मैं तो स्टार्टिंग में ये 13 एपिसोड देख के डर गया, मैंने यार कंप्लीट कैसे होंगे। फिर जैसे तैसे मैंने इसको देखना शुरू किया। चलो एक बार फर्स्ट सीजन का यानी फर्स्ट एपिसोड देख भी लेते हैं, इंटरेस्ट आता है तो आगे कंटिन्यू करते हैं। तो हाँ, फर्स्ट एपिसोड जैसे देखना शुरू करते हैं तो इंटरेस्ट आने लगता है और ऐसे धीरे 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 थर्टीन एपिसोड खत्म भी हो जाते हैं। तो ये जर्नी रही मेरी थर्टीन एपिसोड खत्म करने की। खैर कहानी की बात करते हैं तो एक डेविल जो यानी हेल का किंग है, वो अपने काम से बोर हो चुका है। भाई इतने टाइम से वो काम करता आ रहा है, वही उसका काम है सेम, वही बैलेंस बना के रखना, जो बुरे लोग हैं उनको हेल में लेके जाना, ये सारी चीजें जो हैं वो करते करते बोर हो चुका है। और फिर सोचता है यार छुट्टियों पे जाते हैं या फिर एक बार इस काम से थोड़ा सा पीछे हटते हैं ताकि थोड़ा सा रिलैक्स मिल सके। और वो छुट्टियां मनाने धरती पे आ जाते हैं एक आम इंसान बन के। और यहां पर वो एक बार भी चलाता है, अच्छा खासा रेस्टोरेंट या बार जो भी कहें, काफी बढ़िया एक मतलब रुतबा बना के रखा है इसने इंसान ने, मतलब इंसान के डेविल ने। अब यहां पर इसका एक कांटेक्ट होता है एक Detective के साथ, मतलब उससे मिलता है और फिर कुछ टर्न एंड ट्विस्ट आते हैं डेविल की लाइफ में भी। मतलब इसके साथ भी अजीब हो रहा है, डेविल के साथ भी अजीब हो रहा है। मतलब सोचकर देखो यार, डेविल भी सही नहीं है, उसकी लाइफ में भी अप एंड डाउन चल रहे हैं। तो इंसान की क्या औकात है कि वो ये कहे कि यार मेरी लाइफ में सही नहीं चल रही है, टर्न एंड ट्विस्ट आ रहे हैं, अप एंड डाउन हो रही हैं। भैया जब डेविल की लाइफ में है तो इंसान की ऑब्वियसली उसकी लाइफ में तो होने ही होने हैं। खैर ये Detective के साथ केस सोल्व करता है और हर एक एपिसोड यानी जो थर्टीन एपिसोड है, हर एक एपिसोड के अंदर अलग अलग केस दिखाए गए हैं और इन अलग अलग केसेस के साथ साथ लूसीफर की थोड़ी थोड़ी बिल्कुल थोड़ी थोड़ी स्टोरी हमें दिखाई जाती है कि उसकी लाइफ में कोई क्या ट्विस्ट आया, कैसे उसके अंदर सस्पेंस आ रहे हैं, कैसे उसके बिहेवियर में चेंज आ रहा है। तो ये थर्टीन एपिसोड के जो लास्ट के कुछ एक मिनट्स के अंदर लूसीफर की स्टोरी दिखाई जाती है। और सबसे अच्छी चीज मुझे इस सीरीज की जो लूसीफर का करेक्टर है वो मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया, जस्ट because of उसकी हाजिर जवाबी जैसे होती है। मतलब वो हर एक बात का बिल्कुल सच सच जवाब देता है कि भाई तुम क्यों हो, कौन हो, क्या कर रहे हो, सारी चीजें वो बिल्कुल बेबाक तरीके से बोल देता है कि भैया मैं डेविल हूं, मैं मर नहीं सकता, मेरे पास ये पावर है। तो यहां पर कोई इंसान उसकी बात पे यकीन करता नहीं है, क्योंकि यार वो इंसान को लगता है यार ये पागल है, थोड़ा बहुत झूठ बोल रहा होगा या फिर एक अलग ही दुनिया में जी रहा होगा, तो इस करके इसके ऊपर यकीन होता नहीं। खैर एक जो चीज जो मुझे लगी इस सीरीज के अंदर कि लूसीफर चाहता, जिसको ये बताना चाह रहा है कि भाई मैं डेविल हूं, मुझ पे यकीन कर लो, तो वो एक तरीका था। एक एपिसोड भी आता है जिसमें लूसीफर की कुछ चीजें दिखाई जाती हैं, तो वो चीज दिखा सकता था, लेकिन भाई साहब वो नहीं चीज दिखाता। तो एक बार कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि यार बताना भी चाहता है, नहीं भी बताना चाहता, भाई क्लियर तो कर लो वहां पे तुम चाहते क्या। साथ ही साथ लूसीफर का एक भाई भी इसके अंदर दिखाया गया है। स्टार्टिंग के कुछ एपिसोड्स के अंदर जो लूसीफर का भाई है उसकी कुछ पावर्स हमें देखने को मिलती है। वहां पर जो थोड़े बहुत VFX यूज किए गए वो मुझे पसंद आए।
बाद में वो VFX हमें दिखते ही नहीं है, मतलब उसकी पावर्स हमें दिखाई नहीं जाती है। तो सबसे बड़ा ड्रॉबैक तो मैं यही कहूंगा इस सीरीज का कि भाई यही है कि इसमें जो पावर्स हमें डेविल्स की देखनी थी, ऑब्वियसली मैं ये देखना चाह रहा था कि डेविल्स की पावर क्या है और कैसे वो इसका यूज कर रहा है। स्टार्टिंग में रहता है कुछ ऐसा, लेकिन बाद में जो थर्टीन एपिसोड है उसमें बहुत नॉर्मल सी स्टोरी चलती है, मतलब कि एक इंसान के तरीके से एक डेविल बिहेव कर रहा है। यार तुम डेविल हो यार, उसकी कुछ रिस्पेक्ट तो कर लो, लेकिन उसका कुछ भी पावर हमें देखने को नहीं मिल रहा, जो मुझे बहुत ज्यादा बुरा लगा। और एक जो चीज मुझे इसमें कमी लगी कि इसके थर्टीन एपिसोड के अंदर सिर्फ थोड़ी थोड़ी स्टोरी लूसीफर के बारे में दिखाई जाती है। इतना ज्यादा लंबा सीरीज आपने फर्स्ट सीजन बना डाला, तो उसके अंदर अगर आप ऐसे स्टोरी दिखाएंगे, खींच रखा है, सच्ची मुझे ऐसे ही लगा कि स्टोरी के अंदर बहुत ज्यादा खींचा गया है और थर्टीन एपिसोड दिखा दिए फर्स्ट सीजन के अंदर, तो यहां पर कुछ चीजों को कम किया जा सकता था, कुछ एपिसोड्स को कम करके वो ऑब्वियसली स्टोरी लास्ट की आप लूसीफर की कुछ मिनटों की दिखा रहे हो, वो तो किसी और भी एपिसोड के अंदर कवर की जा सकती थी, लेकिन वो चीजें नहीं की गई। खैर फर्स्ट सीजन मुझे इतना खास पसंद नहीं आया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं सेकंड सीजन नहीं देखना चाहता। मैं देखना चाहता हूं, मैं जानना चाहता हूं कि लूसीफर की स्टोरी कैसे चलती है आगे, उसकी लाइफ में जो एक जो सस्पेंस आया हुआ है उसको वो कैसे सोल्व कर रहा है, क्योंकि एक थोड़ा सा राज है, मिस्ट्री है, वो जानना चाहता हूं मैं इसके अंदर, वो मैं आपको नहीं बता सकता, आ, शायद वो स्पॉइलर हो जाएगा। खैर जब आप ये सीजन देखेंगे, फर्स्ट सीजन देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि डेविल को कुछ हो रहा है, आ, वो भी एक तरीके से मतलब खैर छोड़ो छोड़ो, वो मैंने बताया तो मुझे गालियां पड़ जाएंगी। तो वो एक सस्पेंस मैं जानना चाहता हूं कि ऐसा क्यों हो रहा है उसके साथ, उसके इवन भाई के साथ भी वैसा होने लग गया है। तो ये सब चीजें मैं जानने का इच्छुक हूं। शायद सेकंड सीजन मुझे पसंद आए, सेकंड सीजन ना आया तो सेकंड थर्ड सीजन पसंद आएगा, थर्ड सीजन नहीं आया तो सीजन फोर आ जाएगा, फोर नहीं आया तो फाइव आ जाएगा, एटलीस्ट कुछ तो आएगा। खैर सारे सीजन देखेंगे, अभी थोड़ा बहुत तो इंटरेस्ट बना है, लेकिन फर्स्ट सीजन के लिए मैं जितना उत्सुक था, जितना इसके बारे में सुना था, उतनी उम्मीदों पे खरी नहीं उतरी है। आ, हिंदी डबिंग है, हिंदी डबिंग से मुझे इसकी इंग्लिश ज़्यादा पसंद आई है, आ, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे थोड़ी सी क्वालिटी कम लगी हिंदी डबिंग के अंदर, वो थोड़ा सा चीप वाली फीलिंग आई। खैर देखते हैं कि आने वाले एपिसोड कैसे रहते हैं, आने वाले सीजन्स कैसे रहते हैं। अगर आप लोगों ने ये वेब सीरीज देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आपको कैसे लगी। मेरी तरफ से इस सीजन को मैं देना चाहूंगा सिक्स आउट ऑफ टेन। अपने विचार प्लीज कमेंट सेक्शन में रख देना, और जिन्होंने नहीं देखी तो मैं ये कह सकता हूं कि आप वन टाइम तो कंसिडर कर सकते हैं। फर्स्ट सेकंड एपिसोड आप देखेंगे तो आपको इंटरेस्ट आएगा, ऑब्वियसली कॉन्सेप्ट बहुत नया लगेगा आपको, एक डेविल जो है वो धरती पे आके रहने लगे, तो ये आपको शायद पसंद आ सकता है। मुझे तो पसंद आया था, वाकई में बहुत पसंद आया ये। तो बस आज के लिए इतना रखते हैं। Thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।